नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रैंड धर्मा सनमार हमारे हिंदू धर्म में तुलसी के पौधे के अलावे एक और पौधा है जिसको हम समी का पौधा कहते हैं और ये समी का पौधा तुलसी के पौधे के तरह ही पूजनी है अब समी का पौधा अगर हम सास्र की माने तो इसका बिसेश महत्व है क्योंकि इसको घर में लगाना अच्छा माना जाता है और समी का पौधा भगवान सिब का सबसे प्रेपौधा है वैसे तो भगवान सिब पर जल अर्पित करते समय अगर जल में समी का पौधा का पत्ता या पुस्प डाल कर फिर अर्पित करें तो सिव जी सिग्र ही प्रसन हो जाते हैं समी के पौधे को घर में लगाने के फाइदे तो हैं ही और साथ ही नकात्मक उड़ जाओं से ये पौधा बचाता भी है घर में सुख सांती बनी रहती है तो समी के पौधे के लगाने के फाइदे क्या हैं लगाते समें किन बातों का ध्यान रखे चलिए जानते हैं देखिए सबसे पहली बात माननेता है कि समी के पौधे को घर में लगाने से बरकत आती है और घर में कभी पैसों की कमी नहीं होती और समी के पौधे को घर में लगाने से सभी दुख दूर हो जाते हैं सुख बढ़ता है यह भी कहा जाता है कि समी का पौधा अगर घर में लगाएं तो वास्तू दोस भी दूर हो जाता है और घर की सब बाधाएं समाप्त हो जाती है लेकिन अगर हम हिंदू मानेताओं की माने तो समी के पौधे को घर में लगाने से बिबाह में आ रही बाधाएं भी दूर होती है अगर आपके घर में किसी के उपर साड़े साती या सनी देव की डहिया चल रही है तो सनी देव का पौधा जो ये समी का पौधा लगा दें तो राहत मिलती है परिसानी कम होती है सनी की साड़े साती डहिया की मुस्कले कम होती है लेकिन ये पौधा कब लगाएंगे सनीवार का दिन सबसे सुभ होता है समी का पौधा लगाने के लिए वैसे आप दसहरे के दिन भी समी का पौधा लगा सकते हैं बिना मुर्त देखे पस ये आपको ध्यान डखना है कि समी का पौधा भूल कर भी घर के अंदर मत लगाईए आप चाहें तो बालकनी में गार्डन में घर के मुखे दरवाजे पर लगा सकते हैं तो घर के मुखे दरवाजे पर समी का पौधा लगाना सबसे सुमाना जाता है बस आपको ये ध्यान रखना है कि घर से बाहर जाते समें ये पौधा आपके दाहि च्छत पर समी का पौधा अगर आप रखना चाहते हैं तो दक्षिन दिसा में रखें और अगर संभब ना हो तो पूरब दिसा में रखें समी के पौधे की भी तूलसी की पौधे के तरह ही रोज पूजा करें और धूप दी दिखाएं तो आपके लिए उत्तम रहेगा लेकिन समी के पौधे के कुछ चमतकारिक लाब भी हैं चलिए जानते हैं देखिए सबसे पहली बात तो जोतिस में नो गरह हैं और सनी गरह को नियाए धीस वाना गया है और कुंडली में जब सनी की स्थिती बिगढ़ जाए तो हमारे जीवन पर सीधा असर पड़ता है अच्छा हो जाए तो हमारा जीवन बेतर और बिगढ़ जाए तो मुस्किलें जादा और अगर ये गरह किसी ब्यक्ति को असुप प्रभाव दे सनी गरह तो भागे भी साथ नहीं रहता और घर में परिसानिया भी बनी रहती है इसलिए समी के पौधे के उपाई करने से लाब मिलता है तो सनी देव जहां भी आपके घर के आसपास सिला है अगर आप समी का पत्ता सनी देव क्यों अरपित करें तो तो सनी बार के दिन ये प्रियोक कर सकते हैं कारियों की बाध़ाय भी समापती है अगर नहीं है सनी देव का मंदिर तो फिर कोई बात नहीं छोड़ दीजे दूसरी बात अगर घर में आपने समी का पौधा लगाया है तो उत्तर पूरत विशा के कोने बेगरे में लगा लें लेकिन ये पौधा जब भी लगाएं सनी बार या दसहरे के दिन बिना सुमुर्द का मतल आईएगा तीसरी बात गनेज जी को अगर नियमित रूप से समी का पत्ता अर्पित करते हैं तो घर परिवार में बरकत बढ़ता है नौकरी रोजगार की परिसानी दूर होती है और गनेज जी को अगर आप समी का पत्ता सिर्फ बुद्वार को भी चड़ाएं हर बुद्वार जैसे आप दुरुआ खास अर्पित करते हैं न बिल्कुल वैसे ही समी का थोड़ा सा पत्ता तोड़कर और गनेज जी को अर्पित करें बहुत प्रियेशन गनेज जी को और जब मानेता तो ये भी है कि समी में सिब जी का बास होता है और इसी वज़े से ये पत्ता गनेज जी को आप चढ़ाते हैं और समी पत्र चढ़ाने से बुद्धी तेज होता है घर की औसांती दूर होती है चौथी बाद देखिए समी का पत्ता सिबलिंग पर भी चढ़ा सकते हैं जल में डाल कर एक लोटा जल लेने थोरा सा पत्ते डाल दे या पुस्प है तो पुस्प दूर होंगी जीवन की जो परिसानिया है वो समाप्त होगी अगर जीवन में धन का अभाव बहुत है घोर से घोर दरिता चाई भी है खुम मेहनत करने के बाद भी धन आही नहीं रहा बची नहीं रहा तब आप किसी भी सनीवार के दिन एक समी का पौधा खरीद कर घर आप क्या करेंगे जो पौधा है लगा लिजे पिले अपने घर में जहां पिया आप लगाना चाहते हैं अब पहला दिन आप एक चोटा सा काम करें समी के पौधे की जड़ में पूजा की एक सुपारी और एक सिक्का जड़ की मिट्टी में कोड़ कर अपने मन की समस्या यह धन की प्राप्ति की प्रास्ना करके गाड़ दें और इसके बाद एक लोटा जल या घंगा जल है तो अरपित करें और पौधे में नियमित रूप से जल अरपित करें और साम के वक्त एक दिया जलाईएगा आप देखिएगा धन की मुश्किलें दूर हो जाएगी दूसरा कभी कभी क्या होता है ना कि आप चाहते हैं कि घर में बिमारियां आये ही ना अगर कोई बिमार है तो जल्दी ठीक हो जाए तब एक छोटा सा काम करें आप सणी बार के दिन समी के पौधे के गंबले में जहां भी आपका समी का पौधा है आप वहाँ पर एक छोटा सा पथल का सिबलिंग अस्थापित कर दें छोटा सा आप कोई भी सिबलिंग अस्थापित कर सकते हैं और सिबलिंग पर नियमित रूप से थोड़ा सा दूर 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 डूर डाला करें इस बीधी से अगर आप पूजा करेंगे और महा मिर्तुंजे का मंतर का जब करेंगे तो परिवान में रोग, सोक, दुख आएंगे ही नहीं अगर हैं तो वो चले जाएंगे और महा मिर्तुंजे मंतर तो आपको पता है चन कुंडली में सनी दूसीत है किसी भी सनी बार के दिन से प्रारंब करके 45 दिन तक लगातार एक प्रियोकरे आप नहीं कर पाएंगे जिस दिन उस दिन आपके बदले में कोई घर का अन्य बेक्ति कर सकता है एक तो समी के पोधे के पास एक दिया जलाना है दूसरा अपने सि समाप्थ होगा विवा की अर्चने भी समाप्थ होगी वैसे तो बहुत सारे जैसे कि हमारे जोतिस में यह भी कहा गया है कि जिनका बिवा नहीं हो पारा वो सिम्दूर से पूजन करें समी ब्रिक्ष का अगर कुंडली में कैसा भी दोस्त सरह साती धैया जो भी हो तो ऐसे म लाल कलावा, लाल मौली धागा समी के पौधे में बांदे, रात भर बांदे रहने दे, सनी बार के दिन याद रखे, अगले दिन सुबह मौली धागा खोल कर, एक चांदी की डिबिया में या ताविज में भर कर, आप धन के अस्थान पे रख ले या आप ऐसे ही रख सकते हैं धन की मुश्कलें दूर हो जाएगी सही दिसा में लगा हुआ सनी का पौधा जीवन में दिन दूनी राज आपको सिंपल तरीके से डालना है अब उनके सामने रोज साम में दिया जलाएं और सनीदेव के पौधे में जो थोड़ा सा अगर काला तिल और काली उड़द अरपित कर दे उनकी जड़ में तो साड़े साती और जो धहिया है उसका दूस्प्रपाव कम हो जाता है चोट चप सब्सक्राइब के दिनभी रूदय को लगाते हैं तो विर उत्तम है तो यह पौधे घर में गंले में या फिर जमीन में घर के मुख्य के पास लगाए तो उत्तम है और अगर आपके घर में समी का पौधा है तो प्रयास को वह सु खेना हर समी एक पत्ता रोज भगवान सिब को और पित करें जीवन में कभी कस्ट आएगा ही नहीं फिलाल भी दालेंगे दन्यवाद